असलाम अलेकुम आज मैं बना रही हूं मूं की दाल की पकोड़ी इतना पानी आ रहा है बस मूं में मन कर रहा है पहले खा लूँ पूरा बाद में बनाओं किते सुन्दर लग रहे हैं देखने में और गर्मी लग रहे हैं बहुत जादा किचन में आ गई धूँ फिर भी में बना रही हूं और इनको साथ के साथ में डाल रही हूं दही में बाद में चटनी मिक्स करेंगे अब तो हम इनको बना के दही में इस्तमाल कर रहे हैं और दही में यह थोड़े से फूल जाएंगे बहुत अच्छे लगते हैं फिर चटनी मिक्स करके और फिर खाएंगे आप लोग भी खाओ, बहुत टेस्टी हैं, देखो, बेसन के बनाएं या बेसन के, मतलब कुछ बेसन के हैं और कुछ मूं की दाल के हैं, दोनों मिक्स करके बनाएं, और खाने में तो बहुत टेस्टी हैं, बहुत जाद हैं, किते सुंदर हैं, देखो, इतने इजी हैं, बहुत राम से बन गए जल्दी से देखो यह सब होगे पक्के सब तयार कितने सुन्दर पकोड़ी बन गई तयार दही बड़े पकोड़ी मूंकी दाल के बेशन के और इतने सुन्दर लग रहे हैं और खाने में तो बहुत ही टेस्ट है जब खाने को बैठे तो बहुत टेस्ट आया बस वीडियो को लाइक कर दो शेयर कर दो नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो